Hello and welcome to our YouTube channel Rishi S classes. मैं हूं आपका भैया ऋषभ सिंह और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Bsc 2nd year के 4th semester chemistry का जो हमारा पेपर है quantum mechanics and analytical technique, उसका जो यूनिट 2 है जिसमें हम elementary quantum mechanics के बारे में पढ़ते हैं, उसी के ही सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को इस वीडियो में हम पूरा डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं। जैसा कि आप सभी बच्चों को पता है कि हम ऑलरेडी अपने यूनिट फर्स्ट के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस कर चुके हैं। अगर उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल पर चले जाएंगे तो वहाँ पर वीडियो सेक्शन में आपको मिल जाएंगे, अदरवाइज आपको मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। ठीक है, तो अब इस वीडियो में हम अपने यूनिट 2 के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पर बात करने वाले हैं और एक एक करते हुए सभी चीज़ों को समझेंगे कि किस प्रकार से क्वेश्चन हमारे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो चलिए अपने इस वीडियो की अब हम शुरुआत करते हैं। लेकिन अगर आप सब इस चैनल पर पहली बार आए होंगे और अपनी तैयारी को सबसे बेहतर बनाना चाहते हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा और ध्यान रखिएगा इस वीडियो का पीडीएफ आप सभी को हम टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप चैनल पर प्रोवाइड कर देंगे, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप चैनल से ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब एक एक करते हुए सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पर हम बातें करना शुरू करते हैं। एक बात खास ध्यान रखिएगा, हम ऑलरेडी अपने यूनिट 2 के सभी टॉपिक्स पर ऑलरेडी लेक्चर्स को प्रोवाइड कर चुके हैं, तो आप उन लेक्चर्स को अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में चले जाइएगा, वहां पर आपको मल्टीपल प्लेलिस्ट मिलेंगे, आप लोग वहां पर तैयारी कर सकते हैं ज्वाइन करते हुए। अदरवाइज मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में तो प्रोवाइड ही कर दूंगा। तो यहाँ पर अब हम सबसे पहले क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं जो कि हाईली रिकमेंडेड होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें बात बोला जा रहा है कि स्टेट हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे वेरी शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चंस के पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ पर बोला जा रहा है कि हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल क्या होता है, इसका स्टेटमेंट यहाँ पर हमें बताना है। ठीक है, दूसरे क्वेश्चन पर बात करते हैं तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि what do you mean by black body radiation. Black body radiation से आप क्या समझते हैं, इसके बारे में आपको यहाँ पर बताना है। और यहाँ पर आप प्लांक्स रेडिएशन लॉ के बारे में भी बात कर सकते हैं। वैसे इसका डेरिवेशन आप मत लिखिएगा प्लांक्स रेडिएशन लॉ का, क्योंकि वो तो हमारे डेरिवेशन अगर लिखने चले जाते हैं तो वो लॉन्ग आंसर के पॉइंट ऑफ व्यू से चला जाएगा, वह शॉर्ट आंसर में भी नहीं रह जाएगा। तो अगर आप वेरी शॉर्ट आंसर के लिए इस क्वेश्चन को पुट कर रहे हैं, लिख रहे हैं, तो आप इन दोनों चीज़ों के बारे में लिख सकते हैं। ठीक है, okay, are you getting my point. और ऑलरेडी हम इन पर लेक्चर्स अपलोड कर चुके हैं, तो आप लेक्चर्स को ज्वाइन करेंगे तो सारी चीज़ें समझ में आ ही जाएंगी। और इनके ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस को हम ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुके हैं, तो जिनके एग्जाम ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस पर हैं वो आप लोग उन लेक्चर्स को ज्वाइन कर लीजिएगा और अपनी तैयारी को बेहतर बना लीजिएगा। बात करते हैं अपने तीसरे क्वेश्चन पर, तो यहाँ पर बोला जा रहा है right statement of de Broglie hypothesis. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डी ब्रोगली हाइपोथेसिस के बारे में आपको यहाँ पर स्टेटमेंट लिखना है। ठीक है, एंड यहाँ पर अगर स्टेटमेंट बोला गया है और यहाँ पर यह वेरी शॉर्ट आंसर में दिया गया है तो आप स्टेटमेंट लिखकर छोड़ सकते हैं। बट अगर यहाँ पर यह शॉर्ट आंसर में चला गया है तो इसका प्रूफ भी करना रहेगा, जैसा कि मैंने ऑलरेडी lecture में सारी चीज़ों को समझाया ही है। और ध्यान रखिएगा, इन पर हो सकता है इनके बेस पर कुछ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम भी पूछ लिया जाए, तो बहुत ही ईजी न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स होते हैं, मैंने ऑलरेडी समझाया ही लेक्चर्स में, उन सभी चीज़ों को देखिए, सारी चीज़ों को जान जाएंगे। और ये सभी क्वेश्चंस के आंसर आप सभी को लेक्चर्स में मिल ही जाएंगे। अगर आप लेक्चर्स ज्वाइन नहीं करना चाहते हैं, आप अपने तैयारी को सबसे पहले बनाना चाहते हैं, तो आप हमारे पेड notes को भी purchase कर सकते हैं। अभी पेड notes के बारे में मैं आपको वीडियो के लास्ट में इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। अब बात करते हैं अपने चौथे नंबर के क्वेश्चन पर। यहाँ पर बोला जा रहा है write short notes on Planck's quantum theory of radiation, ठीक है। मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि हमें ब्लैक बॉडी रेडिएशन में ही इन चीज़ों को लिख देना है। अगर ब्लैक बॉडी रेडिएशन करते हुए नहीं पूछता है, प्लांक्स रेडिएशन लॉ के नाम से पूछ लिया जाता है, तो आप ब्लैक बॉडी रेडिएशन को भी इसमें मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर डिपेंड करेगा कि यह कौन से क्वेश्चन में पूछा गया है। अगर वेरी शॉर्ट आंसर में पूछा जाता है तो लिख सकते हैं, नहीं भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन अगर यह शॉर्ट आंसर या लॉन्ग आंसर के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछ लिया जाता है तो ऐसे सिचुएशन में आपको ब्लैक बॉडी रेडिएशन समझाना है पहले, फिर उसके बाद आपको प्लैंक्स रेडिएशन लॉ का स्टेटमेंट बताना है, देन इसका डेरिवेशन भी कर देना रहेगा, ठीक है। Are you getting my point? सारी चीज़ों को समझ रहे होंगे। एक एक करते हुए सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम डिस्कस कर रहे हैं, कोई भी जल्दीबाजी नहीं है, बस इतना ध्यान रखना। मैं ऑलरेडी हर बार यह बता दे रहा हूँ क्योंकि देखो एक बात ध्यान रखना, हम ऑलरेडी जब अपने यूनिट फर्स्ट, यूनिट सेकंड, जितने भी हमारे quantum mechanics and analytical techniques में हमारे जो यूनिट्स हैं उन सभी पर जब हम ऑलरेडी लेक्चर्स को प्रोवाइड कर चुके हैं तो वो तो आप उन लेक्चर्स को ज्वाइन करिए, सभी चीज़ों को तैयार करिए, ये आपके लिए ही तो प्रोवाइड किया गया है। और यहाँ पर इस वीडियो में मैं उनके केवल इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस कर दे रहा हूँ, क्योंकि अभी इन, इन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के आंसर मैं यहाँ पर नहीं डिस्कस कर रहा हूँ। अगर आपको आंसर चाहिए तो आप, अ, लेक्चर्स को ज्वाइन करिए, अदरवाइज आप हमारे पेड notes को भी purchase कर सकते हैं, ठीक है। तो इतनी बातें आप लोग समझ ही चुके होंगे। तो अब बात करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फाइव पर। क्वेश्चन नंबर फाइव में हमसे बोला जा रहा है derive Schrodinger wave equation in Cartesian form. बहुत ही इंपॉर्टेंट या लॉन्ग आंसर के पॉइंट ऑफ व्यू से है, ठीक है। अभी तक जितने हमने क्वेश्चंस को डिस्कस किया ये सभी हमारे पास वेरी शॉर्ट आंसर या शॉर्ट आंसर के टाइप से हैं, ठीक है। बट अगर हम लॉन्ग आंसर टाइप के क्वेश्चंस के पॉइंट ऑफ व्यू से जाते हैं तो हमें यह डिस्कस करना है derive Schrodinger wave equation in Cartesian form, ठीक है। ध्यान रखना polar form and Cartesian form दोनों प्रकार से हो सकते हैं और यहाँ पर ऑपरेटर फॉर्म भी होता है, ठीक है। मैंने ऑलरेडी सब कुछ समझाया ही है, आप लोग जानते ही हैं। तो यहाँ पर हमें क्या ध्यान रखना है कि हमें कार्टेशियन फॉर्म का श्रोडिंगर वेव इक्वेशन बताना है और यहाँ पर एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर मैंने मेंशन किया है कि mention physical significance of wave function, ठीक है। वेव फंक्शन यानी कि जो हमारे पास साई होता है एंड हमारे पास जो साई स्क्वायर होता है, इनके हमें सिग्निफिकेंस के बारे में बात करनी है, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ स्किप नहीं करना, अच्छे से ही इस क्वेश्चन को ज़रूर तैयार कर लेना, क्योंकि इन दोनों क्वेश्चन में से ये पांचवा जो क्वेश्चन है ये दो क्वेश्चंस का कॉम्बिनेशन है, तो इन दोनों में से एक तो गारंटी के साथ आएगा, अब दूसरा उसके साथ पूछ लिया जाता है या फिर अलग से पूछा जाता है, ये डिपेंड करता है, ठीक है। अब बात करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि derive Schrodinger wave equation for hydrogen atom in the form, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर बोला जा रहा है कि हमारे पास Schrodinger wave equation for hydrogen atom के लिए हमें ड्राइव करना है, ठीक है। तो ये कैसे होता है ड्राइव, मैंने ऑलरेडी सब कुछ समझाया ही है, तो प्लीज़ उसे देख लीजिएगा। ओके, सारी चीज़ें समझ जाएंगे, लेक्चर्स में सारी चीज़ें मेंशन है, ठीक है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पर। तो क्वेश्चन नंबर सेवन पर बातें करने से पहले मैं आपको सारी चीज़ें समझा देता हूँ। यहाँ पर बोला जा रहा है कि what do you understand by L C A O, यानी कि linear combination of atomic orbitals से आप क्या समझते हैं, इसके बारे में यहाँ पर हमें पूरा डिटेल में एक्सप्लेनेशन देना रहेगा। एंड then यहाँ पर बोला जा रहा है कि write Schrodinger wave equation for H two plus, ठीक है। यहाँ पर बताना है कि एच टू प्लस के लिए हमें श्रोडिंगर वेव इक्वेशन को लिखना है। And deduce expression for energies of its bonding and anti bonding molecular orbitals. और क्या बात करना है यहाँ पर, हमें यह भी बताना है कि bonding and anti bonding molecular orbital के एनर्जी के लिए हमें क्या करना है, एक्सप्रेशन ड्राइव करना है, डिड्यूस करना है, लिखना है, ठीक है। ओके, तो ये भी हमारे पास जो क्वेश्चन है ये लॉन्ग आंसर के पॉइंट ऑफ व्यू से चला जाएगा। ओके, ठीक है, सारी चीज़ें समझ में आ रही होंगी, मैंने ऑलरेडी लेक्चर्स में सब कुछ बताया ही है। क्वेश्चन नंबर एट पर अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर बोला जा रहा है write short notes on photo electric effect, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट आप सभी से पूछा जा सकता है, तो अच्छे से इसे तैयार कर लेना है। और यहाँ पर कॉम्पटन इफेक्ट मैंने एक ही क्वेश्चन में मेंशन कर दिया है, बट ये अलग-अलग क्वेश्चन बनाते हुए पूछ लिए जाएंगे, ठीक है। अगर दोनों साथ में पूछे जाते हैं तो लॉन्ग आंसर के लिए चला जाएगा, अदरवाइज ये हमारे पास वेरी शॉर्ट आंसर या शॉर्ट आंसर के लिए पढ़े, पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जितने भी मैं क्वेश्चंस प्रोवाइड कर दे रहा हूँ वो सभी क्वेश्चंस आप सभी के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हाईली रिकमेंडेड होंगे, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। तो इन प्लीज़ क्वेश्चंस को स्किप नहीं करना है। लेक्चर्स आप लोगों को ऑलरेडी प्रोवाइड किया गया है, लेक्चर्स को देखिए, अपनी तैयारी को वहाँ से बेहतर बना लीजिए। फिर भी अगर आप हमारे पेड notes को purchase करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए हुए whatsapp number पर कॉन्टैक्ट करिए, यहाँ पर आपको हमारी टीम सारी चीज़ों का इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर देगी। हम डेली आप सभी के तैयारी को बेहतर बनाने के लिए रेगुलर बेसिस पर क्लासेस को प्रोवाइड कर रहे हैं और साथ ही साथ आप सभी के लिए हमने पेड notes को भी लॉन्च कर दिया है। बहुत ही मिनिमम प्राइस पर आप अपने तैयारी को और भी एक्स्ट्रा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तैयारी करने के लिए इन पेड notes को purchase कर सकते हैं, ठीक है।
तो चलिए अब इस वीडियो को यहीं पर हम समाप्त करते हैं। तो टोटल हमने क्या देखा कि हमारे Bsc 4th semester chemistry का जो हमारा पेपर है quantum mechanics and analytical technique, इसका जो यूनिट 2 है elementary quantum mechanics, इसके हमने सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को discuss कर लिया। यूनिट फर्स्ट पर ऑलरेडी हम discuss कर चुके हैं, तो अब अगले lecture में हम मिलेंगे तो यूनिट थर्ड के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को discuss करेंगे। आपके एग्जाम्स हो जाएंगे तो आप अपने क्वेश्चन पेपर को हमें टेलीग्राम पर या व्हाट्सएप पर message कर दीजिएगा, जिससे हम उन पर भी वीडियोस को बनाकर सभी बच्चों को प्रोवाइड कर सकें। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर हम समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर लाइक करिएगा, कमेंट करके जरूर हमें बताइएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। और इस चैनल पर पहली बार आए होंगे, अपने तैयारी को सबसे बेहतर बनाना चाहते हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। इस वीडियो का पीडीएफ आप सभी को हम टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कर देंगे। टेलीग्राम चैनल का लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो हमसे मिलते हैं अपने नेक्स्ट lecture में, तब तक पढ़ते रहिए, संघर्ष करते रहिए और सफल होते रहिए।
कि जैसा कि आप सभी बच्चों को पता है कि हम आप सभी के तैयारी को बेहतर बनाने के लिए रेगुलर बेसिस पर क्लासेस को प्रोवाइड करते हैं, बट अब आप सभी के तैयारी को और भी बेहतर बनाने के लिए, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तैयारी कराने के लिए आप सभी के लिए हमने पेड notes को भी लॉन्च कर दिया है। अगर आप उन पेड notes को purchase करना चाहते हैं तो आप हमारे whatsapp number पर कॉन्टैक्ट करिए, जो कि आप सभी को स्क्रीन पर शो हो रहा होगा। वहां पर आपको हमारी टीम आपसे कॉन्टैक्ट करेगी और आपको सभी चीज़ों का इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दिया जाएगा।